आपका हमारे चैनल Diler Purvanchal में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन दबाना ना भूलें। दोस्तों, आज हम आपको इस वीडियो में आजमगढ़ जिले के दबंग पूर्व ब्लॉक प्रमुख अखंड प्रताप सिंह के बारे में बताएंगे। अखंड प्रताप सिंह मूल रूप से आजमगढ़ जिले के तरवा ब्लॉक के जमुआ गांव के रहने वाले हैं। अखंड प्रताप सिंह दबंग छवि के नेता के रूप में माने जाते हैं। अखंड प्रताप सिंह तरवा ब्लॉक से ब्लॉक प्रमुख रह चुके हैं। इन्हें यूपी की पूर्व मुख्यमंत्री मायावती का बहुत ही करीबी माना जाता है। इसी कारण 2017 यूपी विधानसभा चुनाव में बसपा मुखिया मायावती ने अखंड प्रताप सिंह को आजमगढ़ अतरौलिया विधानसभा से टिकट दिया था, लेकिन चुनाव में अखंड प्रताप सिंह सपा के दिग्गज नेता बलराम यादव के पुत्र संग्राम यादव से चुनाव में हार गए। दबंग पूर्व ब्लॉक प्रमुख अखंड प्रताप सिंह के ऊपर तीन दर्जन से ज़्यादा आपराधिक मुकदमे दर्ज हैं। बनारस के मशहूर ट्रांसपोर्टर धनराज यादव की 2013 में मेहनाजपुर में थाना क्षेत्र में गोली मारकर हत्या कर दी गई थी, जिसमें अखंड प्रताप सिंह का नाम दर्ज हुआ था। इस घटना के बाद अखंड प्रताप सिंह फरार चल रहे हैं। सरकार अखंड प्रताप सिंह के ऊपर एक लाख रुपए का इनाम भी घोषित किया है। अपने क्षेत्र में पूर्व ब्लॉक प्रमुख अखंड प्रताप सिंह काफ़ी लोकप्रिय हैं और युवाओं के बीच उनका काफ़ी क्रेज है। जौनपुर के बाहुबली नेता पूर्व सांसद धनंजय सिंह के खास माने जाते हैं अखंड प्रताप सिंह। तो ये रहे दोस्तों आजमगढ़ जिले के दबंग पूर्व ब्लॉक प्रमुख अखंड प्रताप सिंह। अगर आपको इनके बारे में यह वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।